जया बादूरी क्यों बढ़की सभापती जगदीब धंकड से क्यों बिढ़ गई क्यों करना पड़ा विपक्स को सदन से वोक आउट सोनिया गांदी सहीत विपक्स की तमाम मैला सांसदों ने धंकड के खिलाप मोर्चा खोल दिया पत की गरीमा को ध्यान में नहीं रखने सही तमाम आरोप मैला सांसदों ने उनके उपर लगाई और पूरे मामले मसले पर क्या कहते हैं सारे विश्य शग्ये और क्या होना चीए असल के अंदर तो ये चीज़े थोड़ी शी आज के इस वीडियो में पर डिसकस करेंगे मेडम ये नया नहीं चला यहाँ पर जब भी बोलते हैं सिया राम बोलते हैं तो आप सोचके देखिए राधा कृष्ण बोलते हैं तो ये सदियों से चला आ रहा है एक इस्तरी अपने पती का साथ में नाम लेना गर्व के अन्बोती करती है और आप यह बोल रहे हैं कि अभी ये नया नया ट्रेंड चला आ रहे हैं बारत में रह रही है अपन जिस कल्चर की वजए से भारत की जिस शंसकर्तिक वजए से आपको इतना नाम मिला है आप उसी की मरिएदा को टाक में रखकर कुछ भी बात कर रही है यहां सीता राम बोला जلता है जो जया अमिता बच्चन बोलने में क्या गलती है देखी भारत के कल्चर को सर इनके नाम के आगे इनकी पत्नी का नाम नहीं लगा जो नाम इलेक्शन सर्टिफिकेट में याता है और जो यहां समिट किया जाता है उसके अंदर बद्राव की परक्रिया है सदन के अंदर जो चीजें हुई जया अमिता बच्चन जी के साथ और जगदीब धनकर जी ने जो लेशन सिखाया है वो पूरे देश को उससे एक सीख लेनी चाहिए कि जब आप काइंड होते हो जब आपको यह टेंटरम वगेरे नहीं करने होते तब आप कितने ही पदपराशीन हो चाहे आपने धनकर जी को हाथ जोड़ते विदेखा होगा विन्यमर उनका सभाव है लेकिन जब आप कुछ नहीं होते तो यह जो नचनिये हैं बोलीवड वाले जो डोलकिये हैं जो एक तरीके से जिनको अपन भांड भी बोल सकते हैं तो यह लोग जिनका यह काम था सिर्फ मनोरंजन देना उन लोगों को ज़्यादा इज़त मिल जाए तो थोड़ी रास नह जो पहली बात तो बार-बार टिकाटो की, मीडिया को ललकारना, मीडिया के सामने यह वो अपना टेंटरम शो करना तो इनको यह लगता है कि हम सबसे बड़े, मतलब हमसे बड़ा कोई नहीं है इस देश में जो अपने आपको ऐसे प्रजिडेंट समझने लग जाते हैं उन तमबानी उस लड़के सीखिए कि इतना पैसा होने के बाद में कितना हमबल रह सकते हैं अपन तो यह जो है वो टेंटरम अपने घर के अंदर साइध अमिता वच्चन जी भी इनको नहीं ऐसा सबक सिखा पाते जैसा धंकर जी ने शिखाया है तो इन्होंने बोलाए कि सभा समान जनक बोल रहे हैं जब आप मीडिया से टेंटरम कर रहे हैं कि मुझसे यह सवाल मत पूछे वह सवाल और उनके सामने ऐसे हेकडी दिखाना अपने जो काम की और की अरे तो कला के छेतर में आपका संबान करते हैं लेकिन आपको यह भी नहीं बूलना चाहिए कि एक बा पता चलता लेकिन जो लोगसवा से जीत कर रहे हैं अगर हंबलने से देखनी है तो आप नरेंदर मोदीजी से देखिए वो कैसे गरीबों से मिलते हैं उनकी हंबलने से देखिए लेकिन आपको यह चीज़ें देखनी नहीं है करजी ने जो उनको जगे दिखाई है अपनी जो वास्तविक चोकात जिसको बोलते हैं जिसको दिखाई है वो बहुत अच्छा काम किया है एकि जया बच्चन को लोग अमिता बच्चन की पत्नी के रूप में जड़ा जानते हैं अगर वह अमिता बच्चन की पत्नी नहीं होती तो साहिद राजी सभा की संसक नहीं होती इससे पीछे का कार्म यह है कि ने तो जयावचन का विवारच है और ने ही उनका अभिने केरियर में कुछ खास है उनसे ज्यादा केरियर तो उनकी बहुरानी का खास है जो कि बहुत अच्छी एक अभिनेत्री थी और ने ही उनका अभिने केरियर कुछ खास रहा है और अगर बहुत अबिएट किया तॉर्ष जी का देखिए ना उनका हंबल निचर देखिए हर एक भारतिय महिला आपका नाम अपने पत्थी के नाम से जुड़ने से गर्व की अनबो absurd करती है का अगर आपको नाम चेंज करवाना है तो उसका एक प्रोसेस है जया बच्चन को नो फिल्म फियर अबोर्ड मिलें 1973 में जब अमिता बच्चन की साधी वी तो जया बादूरी का कद अमिता बच्चन के कहीं उपर था साधी के बाद उन्होंने लगबग फिल्मों से अलविदा कह दिया और दो-तीन फिल्में की ये एक अलगपक्स है और सही माईनों में मिता बच्चन की जो ख्याती है जया से साधी करने के बाद और ज्यादा बढ़ी और व्यक्तिकत तोर पर तोपन कोई भी नहीं जानते है लेकिन इनका अविवार थोड़ा खराब है थोड़ा रूड है कि सपासांसर जो है जया बच्चन जी धनकड से ज़्यादा अन्बोवी है इसलिए ऐसे मांजना बासा का इस्तेमाल नहीं कर सकते हे बगवान जो आदमी उप्राष्ट पती है उनसे ज़्यादा अन्बोवी है कौन सा ऐसा खास बद है कम से कम उप्राष्ट पती है वो बांड तो नहीं है वो ऐसे तो नहीं है कि किसकली मानोजन करता हो मैं ऐसे सब्दों का प्रियोग नहीं करना चारा कर ला का छेतर भी एक अमना चेतर होता है I need an apology I need an apology for saying I don't care he has to get, he's on the chair Jayamita Bachchani is the last speaker on this point Sir, I want Jayamita Bachchani to say this I'm a colorist, I know body language and expression And sir, forgive me, but your tone is not extreme ये कली झालीग सै you may be sitting on the chair मादिय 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 रखा, I know how to deal with it मादिय, जै ये जई, you had a great reputation You are under great reputation You know an actor is subject to the Director You are not seen what I see from here Every day to day I don't want to repeat I don't want a schooling I am a person who has gone out of the way, and you say, why don't, no, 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 don't have flow now, no, enough of it, enough of it, no, enough of it, you can't have it, you may be anybody, you may be a celebrity, you have to understand the decorum, no, nothing to him, nothing, no, no, not at all, I will not dare it. youth, youth, one second, please, please take your seat, no, no, never carry an impression that only you give reputations, will come here to reputations, will give up to reputations, nothing going, no. मुझे डाटने वाले कौने एक तरफ अश्वर्य राय नाश्टी हुई दिखेगी डांस होगा वहाँ पे दूसरी तरफ बल्ले बल्ले करके अविता बच्चन निकलेंगे मैं कलाकार हूं, बोडी लैंगविज समझती हूं, एक्स्प्रेशन समझती हूं Jaiji, you have earned a great reputation You know an actor is subject to the director You have not seen what I see from here Every day, I don't want to repeat I don't want schooling I am a person who has gone out of the way And you say, my tongue You may be anybody You may be a celebrity You have to understand the decorum Never carry an impression That only you beat reputation Will come here and beat reputation रेगा क्या? और अपने आपको ऐससे बोल रहे हैं कि हम सबसे वरिष्ट हैं और मैला रहे को एस समानजनक्विवार अरे तो आप किसको ऐस मानजनक बोल रहे हैं ऐस मानजनक तो हो है जब आप मीडिया से इसे टेंटरम कर रहे हैं कि मुझसे ये सवाल मत पूछे है वो सवाल मत पूछे है और उनके सामने ऐसे हेकडी दिखाना काम की और की अरे तो कला के छेतर में हो आप आपका सम्मान करते हैं, लेकिन आपको ये भी नहीं बूलना चीए, कि एक बांड में, एक मनोरंजन करता में, और देश के अंदर, संसद के अंदर, एक माननीय सदस्य बनने के अंदर, एक अलग गर्म में होती है, आप जिस पद पर आसीन कर रहे हैं, राजिसभा के अंदर, पद डारेक्ट आपको राजिसभा से मिला है, अगर लोक सभा से आप आते, तो आपके अंदर यों टेंट्रम नहीं रहते, कहास, आप लोक सभा से जीत कराते हैं, तब आपको वेल्यू का पता चलता, लेकिन जो लोक सभा से जीत करा हैं, अगर हंबलने से देखनी है, तो इगर वहय अमितावचन की पतनी नहीं होती तो साहिद राजी सभा की संसद नहीं होती। इससे पीछे का कारणी यह है कि नय तो जयावचन का विवारच है और नय ही उनका अभिने केरियर में कुछ खास है। के साथ लिया जाता है तो गरू अगियन बोदि करती है यह महीला अपने आपको बोल रही है कि मैं मतलब मेरा नाम सही लिया जाए तो जगदीब धनकरजी ने साफ साफ बोल दिया कि अगर आपको नाम चेंज करवाना है तो उसका प्रोसेस है चनको नो फिल्म फेर जो ख्याती है जया से साधी करने के बाद और ज्यादा बढ़ी और व्यक्तिकत तोर पर तो अपन कोई भी नहीं जानते लेकिन इनका विवार थोड़ा खराब है थोड़ा रूड है। सांसत जो है जया बचन भार आकर उन्होंने कहा कि मैंने अत्यक्स द्वारा इस्तिमाल किये गए लहजे पर आपत्ति जलाई। आप एक अच्छे समाज से आते हैं आप अच्छे परिवार से आते हैं ये बास सही है। लेकिन रियल माइने में तो ये लोग जानते हैं कि उस भांडों की कोई इज़त नहीं कुआ करती थी एतियासी तोर पर देखा जाई। मनोरणजन के पातर है मातर लेकिन फिर भी आपको इतना ज़दा सम्मान भार्चियों नहीं दिया हैं तो उनको आपको इज़त रखनी चीए। इज़त केवल आपकी नहीं सदन में बैठे हर वेक्ति किये हैं ऐसा उन्होंने बोला तो आप कितनी बड़ी सेलिबरेटी हो संसद में आपको नियम का पालन करना ही पड़ेगा चगदीब धंकर जी ने साब बोल दिया कि आप होंगी बाहर बहुत बड़ी सेलिबरेटी ले संसद के अंदर दलित पिछड़े और गरीब की आवाज आदेश के मुद्दों पर संसद को इलाकर रख देती है आरक्षन और मुश्लमानों के हित में इसने शड़क से लेकर संसद तक आजारों परिक्षन इसने प्रदशन किये हैं शेंकडो बार तो इस इसले में गिर्प सेरनी को आपको असी नहीं आ रही कहीं आपने देखा है कि इस बंदी ने कोई बी ऐसे पर्दिकुलर अच्छे मेटर को उठाया हो लेकिन वज़े यह है कि इनको रास नहीं आता जगदी जंकर जी ने जो बासा का प्रियोग किया है वो एकदम संसद की मर्यादा के तहत किय है और बहुत बार आप और भी देखोगे संसद जया बच्चन जो बोल रही है कि मुझे डाटने वाले होते क्यों नो यह बात जो शुरूई वहां से शुरूई कि उन्होंने जगदीब धंकर जी ने माननीय उप्राश्पती जी ने ऐसे बोला कि जया अमिता बच्चन तो उससे वो भड़क गई और उस चीज को वो कहीं और तिल्मिल आ रही है निका मतलब लोग ऐसे बोल रहे हैं ये ट्विटर पर सुनने को मिल रहा है कि राउल गंदी भी ऐसे अनपारलिमेंटरी सब्द का यूज करते थे वो भी डिस्रेस्पेक्ट फूलता लेकिन उसके लि नियम कानून के तैत होगा ये है धनकर जी फरजी फेमिनिजम को रोज दवा के जबर्दस सर्फस से धो रहे हैं धनकर साब अगर जया बच्चन को नाम में अमिता बच्चन जोडने से दिक्कत है तो जगदीब धनकर ने इनोंने जगदीब धनकर जी ने नियम भी बताए ह कि राजी सबा को मजाक बना कर रख दिया है सिंस नाम की कोई चीज नहीं है आप फिल्म स्टार होगी अपने घर पर आपको डारेक्टर के कहने पर ही चलना होगा जगदीब धनकर जी ने जया बच्चन जी को उनकी सही जगदा दी ये जो है एक्चुली क्यों होता है कि इन लोगों को लोगों ने सर पे चड़ा रखा है जो फिल्म स्टार है इन लोगों को लोगों ने सर पे चड़ा रखा है सोचते हैं कि इनकी बहुत ज़्यदा वेल्य होगी असल में ये बांड और कलाकार और मातर मनोरंजन करता है इस सब्द में कोई आपत्ति नहीं होने जेते हैं लेकिन इन लोगों को निता मेंदी जी से और अम्बानी परिवार से यह तो ज़रूर शीखना चाहिए कि किकने वो किसी के सामने डिस्रेस्पेक्ट चो नहीं करते हैं कितने रस्पक्ट करते हैं सन्टों की सादों की बढ़ों की सबकी उनका बैटा अनन्द अ कि टेंटरम जन्ता के बज़ेश्यो कर रहा है, जन्ता ने इन लोगों को भाहां बिठा दिया, असल में ये बैठने लाइक थे नहीं, बहुत ज्यादा जन्ता ने मुवियन देख देखर इनको हिट कर दिया है तो ये इन लोगों को समझ में नहीं आ रहा आपको एक चीज जो जया जी की फैन है मैं अमिता बचन का फैन हूँ अमिता बचन सरल अपनी वानी के लिए जाने जाते हैं विवारिक तोर बहुत अच्छे हैं और ये लोगों के समंध dibuj सादी के अंदर दिख रहा था कितने अच्छे से जो होते हैं सारूख के मिलते हो आप सारूख किनीजी की निजी बतायाँ जाते हैं कितने अच्छे से लोगों से मिलता है बंदा अमिता बचन सर फैन नहीं हूँ बट ऐसी वाहियात चीजे जेलने के लिए बड़ी हिम्मद चाहिए सर यूटूब और गूगल पर जो जया जी भादूरी है उनकी बत्तमी जी के किसे वीडियो भरे पड़े हैं पहले खुद की टोन सुधारे और फिर जरा दूसरों को ग्यान दे वेसे बीजिस पार्टी के म लेकिन आपने वो नहीं चुना आपने ये नाम वाला टोपिक चुना जया जो बादूरी है जया बादूरी अमिता वच्चन की वज़े से जानी जाती है लेकिन जो एसुरिया राय है उसने तो अपने पैचान खुद के दंपे बनाई है एसुरिया राय इपनी सरलता सहस्त कई लिए बहुट जाने जाती है, मगर जया बाधूरी का रवया के साथ और उनकी टेंटरम अलग ही है तो अलग ही है, जब अमीच जी को भी कहने का मतलब अमीच जी की वज़ा बहुत चीज सी अलगी है, मतलब सवाव खुद का भी बहुत सभापती से बोली कि मैं कलाकार हूँ, बोडी लेंग्वेज समस्ती हूँ, और बोडी लेंग्वेज में समस्ती हूँ, एक्सप्रेशन समस्ती हूँ, सर माफ कीजिएगा आपका टोन एकसेप्टेबल नहीं, जवाब में सभापती जी नहीं कहा कि आपको सदन का खयाल रखना अगर जयामिता बच्चन से हाट होती है और जनता की मुद्धे उठाने के समय नाम को लेकर समय जया करना कितना उचीत है किस चीज के लिए वहां पर समय बर्बाद कर देंगे सांसदों का बाद में बखी और कैसे बोलेंगे दूसरी बाद अभी पीछ एक सुप्रिंग कोट का ग्रडिक्ट आया था जो सीजे ने खुद बोला था कि नेताओं के ऐसे मामले सुप्रिंग कोट में बर्बाद होता है सही बात है वैसे ही राजसभा के अंदर और लोगों का समय बर्बाद होता है जो अच्छी बात उठाने चाहरे हैं मुद्धे उठाने के समय आप नाम को लेकर संसर में समय जाया कर रहा है उच्छित लगता है आपको आपको यह सोचना होगा यूपी के 41 विदायकों को जो हैं यहां पर यहां पर नाम रिस्कस करने के लिए और क्याइसा जुए मतलब अज़ीब सीच्छ satisfy बेखेर जाए इस तो नहीं लग रहा है उन्होंने